C.U.E.T.U.G. के चोथे चरण में भी तकनीकी गड़बड़ी दिल्ली के कई केंद्रों पर परिक्षा रद्ध होने का दावा चोटे चरण की परिक्षा के दोरान कई छात्रों ने दावा किया कि उनके संबंधित केंद्रों पर परिक्षा तकनी की खराबी के कारण रद कर दी गई अब केरल में भी सावरकर को लेकर विवाद संगठनों ने स्कूल के खिलाफ निकाला विरोध मार्च रैली में भाग लेने के लिए स्वतंत्रता सेनानियों में से एक के रूप में तयार एक बच्चे पर वीडी सावरकर का नाम लिखा था सोशल मीडिया पर इसकी फोटो वारेल होने पर विवाद खड़ा हो गया CUET UG 24 चरण की परिक्षा आज से 3.72 लाख से अधिक उम्मिदवार लेंगे भाग UG 2022 चरण की परिक्षा में लगभग 3.72 लाख उम्मिदवार उपस्तित होंगे CUET 2022 चरण की परिक्षा 17 अगस्त, 18 अगस्त और 20 अगस्त को आयोजित की जाने वाली है CUET में तक्नीकी खामिया जटका नहीं, अभिजेई और नीट के विलय में जल्दबाजी नहीं UGC चेर्में CUET UG के चोथे चरण की परिक्षा की शुरुवाद बुधवार से होगी पहले चरण की शुरुवाद जुलाई महिने में हुई थी इस दोरान कई केंद्रों पर परिक्षा में तक्नीकी खामिया सामने आई थी सांसत ने लिखा इतिहास को याद रखने इससे भविष्च के लिए अतीत की गलतियों को पुनहन दोहराने की सीख मिलती है और जो व्यक्ति समाज या राष्ट इतिहास की भूलों से सीख नहीं लेते वह बाद में पश्चा ताप करते हैं पीएम मोदी से मिलकर एंसी सी कैंडिडेट्स खुस बोले सपना पूरा हो गया सुतंतरता की 75 वी वर्षगाट पर भाषन के बाद मोदी ज्यानपत के बाड़े में चले गए उन्होंने हाथ थिला कर कैडेट्स का अभिवादन किया अब जै जवान किसान विज्यान के साथ अनुस संधान भी पीएम मोदी ने लाल किले से दिया नया नारा पीएम मोदी ने लाल किले से अपने संबोधन में कहा कि हमारा सबसे बड़ा संकल्प है विक्सित भारत और इससे कम कुछ नहीं चाहिए CBSC compartment परिक्षा के लिए प्रवेस पत्र जारी उमिद्वारों को अपने प्रवेस पत्र डाउनलोड करने के लिए बोर्ड की वेबसाइट पर जाकर अपने पंजियन क्रमांक और जन्मतिती आदी जानकारी को दर्ज करके सब्मिट करना होगा चीनी राजियूत का बड़ा बयान चीन में पढ़ाई के लिए जल्द लोट सकेंगे भारती चात्र इस्कूल में आब राखी पर बवाल सिक्षकों ने बच्चों के हाथ से जबरन उतरवाई राखी